अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो आज हम gynae का नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, that is basically contraception and abortion. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है बेटे, मुश्किल लगता है, बुरा लगता है, मुझे भी लगता था बार बार इसकी रिवीजन करना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन आपने इसको बार बार रिवाइज करना है और जब जब आप रिवाइज करेंगे आपको ऐसे लगेगा कि इसमें से आपने कोई नई चीज़ सीखी है और इसमें से एमसीक्यू भी काफ़ी ज़्यादा आते हैं। एंड पे मैं डिस्कस करूंगी कि क्या एमसीक्यूज वगैरह इसमें से आए हुए होते हैं। ओके, सो बेटे contraception के चैप्टर की हम बात करें तो पहले मैं बता देती हूँ कि क्या मेन चीज़ें हैं, फिर हम बात करते हैं। इनिशियली जो उन्होंने लिखा हुआ है ये थोड़ा ओवरव्यू टाइप चीज़ें हैं, बेशक इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन वही मेरा आइडिया होता है या मेरा तरीकाकार ये होता है कि आप इनको पढ़ लें, तो इनकी एक वीडियो मैं अभी लाइक बनाऊंगी। लेकिन जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपकी बेटे स्टार्ट होती हैं यहाँ से, ठीक है। मेथड्स ऑफ contraception से जो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे। Combined hormonal contraception, combined hormone का मतलब ये है कि दो हार्मोन कंबाइन हुए हुए होंगे। कौन से दो हार्मोन कंबाइन होंगे? एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन। और एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन कैसे काम करेंगे ये सारी बातें आहिस्ता आहिस्ता डिस्कस करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपने याद रखना है। हमारा एक gynae का जो ऑस्की का एक स्टेशन था वो सिर्फ ये स्टेशन था दस नंबर का, कि वहां पे उन्होंने एक पेशेंट बिठाई हुई थी और एग्जामिनर ये कह रही थी कि आप पेशेंट की बात सुने और फिर इसको रिस्पॉन्ड करें और क्वेश्चंस के आंसर करें। वो उसका क्वेश्चन ये होता था जो वहां पर पेशेंट बिठाई हुई थी कि जी उसने ये कॉन्ट्रासेप्टिव ये वाला पत्ता उठाया हुआ था और कह रही थी कि डॉक्टर साहब ये ना मैंने तीन गोलियां मिस कर दी हैं तो अब मैं क्या करूं, ठीक है। तो इस चैप्टर में ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, मस्ट यहाँ से एमसीक्यू आता है, ये भी मैं आप लोगों को सिखाऊंगी। उसके बाद बेटे पहली चीज़ तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, कंबाइंड हार्मोनल contraception. दूसरी चीज़ हमारे पास शुरू होती है प्रोजेस्टेरॉन ओनली कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड, यानी इसमें एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन दोनों थे ना, लेकिन इसमें हम सिर्फ प्रोजेस्टेरॉन ओनली मेथड्स की बात करेंगे जिसमें प्रोजेस्टेरॉन ओनली पिल्स हैं, इंजेक्टेबल्स हैं, इम्प्लांट्स हैं, डिवाइसेस हैं, किस तरह से हैं, क्या काम करते हैं, क्या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है इनकी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, इनकी इंडिकेशन, कॉन्ट्राइंडिकेशन। उसके बाद ये एक दफ़ा क्वेश्चन आया हुआ पेपर में कि इंट्रायूट्राइन डिवाइस रखवाने के क्या रिस्क फैक्टर्स हैं। एंड then बेटे कुछ अदर मेथड्स भी हैं contraception के, वो भी डिस्कस कर लेंगे, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये वाला जो पोर्शन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत क्वेश्चंस आते हैं। और इमरजेंसी contraception के एक कपल आपके पास आ गया है अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स के बाद और वो प्रेगनेंसी नहीं जाता, 24 आवर्स के बाद आया, 48 आवर्स के बाद आया, 96 आवर्स के बाद आया, तो आप इमरजेंसी contraception कैसे प्रोवाइड करोगे और प्रेगनेंसी को कैसे रोकोगे, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। Then abortion का पोर्शन आ जाता है, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो पहले हम लोगों ने कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स और ये सारी चीज़ें <clears throat> discuss करनी है। अब बात ये आ जाती है कि पहली वीडियो के अंदर हम ये जो दोनों चैप्टर हैं इनका एक मेन एम डिस्कस करके फिर इंपॉर्टेंट चीज़ पे आएंगे। तो सबसे मेन चीज़ आ जाती है बेटे कि अगर हमने इस चैप्टर में contraception के बारे में पढ़ना है तो what do you mean by contraception? Contraception का मतलब ये है कि कोई भी ऐसा तरीका, कोई भी ऐसा मीन, कोई भी ऐसा मेथड यूज करना है और प्रेगनेंसी को हमने क्या करना है, इनहिबिट करना है, ठीक है। सो contraception का जो मेन एम होता है या मेन जो गोल होता है, अगर हम वो डिस्कस करना चाहें तो इसका मेन गोल यही होता है कि आपने क्या करना होगा, प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करना है, प्रेगनेंसी नहीं होने देनी, ठीक है।
अब ये contraception क्यों ज़रूरी है, इसकी अहमियत के बारे में उसने पहले पैरे में बात की हुई है। वो कहता है कि अगर आप contraception नहीं लेंगे तो इससे क्या होगा, अनवांटेड प्रेगनेंसी हो जाएगी, ठीक है। अनवांटेड क्या हो जाएगी, प्रेगनेंसी, यानी ऐसी प्रेगनेंसी जो वुमेन को नहीं चाहिए। तो अनवांटेड प्रेगनेंसी के अपने बड़े नुकसान हैं। क्या नुकसान है? अगर एक वुमेन वो प्रेगनेंसी नहीं चाहती थी तो जाहिर है कि वो उतनी ज़्यादा एंटीनेटल केयर नहीं करेगी, और जब वो उतनी केयर नहीं करेगी तो बहुत ज़्यादा रिस्क जो है वो बढ़ जाता है मदर के लिए भी और बच्चे के लिए भी। आगे चल के ना चाहती हुई प्रेगनेंसी के बहुत सारे नुकसान जो हैं उनको फेस करने पड़ सकते हैं। ना सिर्फ ये बल्कि अगर अनवांटेड प्रेगनेंसी हो जाएगी तो बहुत जगहों पे लोग क्या करना चाहते हैं, फिर अबॉर्शन चाहते हैं, और कुछ जगहों पे अबॉर्शन लीगल है, चलो वहाँ पे भी तो हो जाता है, लेकिन कुछ जगहों पे अबॉर्शन इनहिबिटेड है, इलीगल है। जब ये इलीगल है तो फिर क्या होता है कि लोग खुद या फिर जो आ, मैं कह कहूँ कि जिनकी अभी सही ट्रेनिंग नहीं है या क्वैक्स होते हैं लोग, उनसे अबॉर्शन परफॉर्म कराते हैं। जब उनसे अबॉर्शन परफॉर्म कराते हैं और उन लोगों के पास ज़ाहिर इतनी ट्रेनिंग नहीं होती कि सेफ़ अबॉर्शन कैसे परफॉर्म करना है, तो अनसेफ कंडीशंस में जब अबॉर्शन किए जाएंगे तो उससे क्या हो जाता है, मदर के लिए बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन और इवन डेथ हो सकती है। एक स्टडी के मुताबिक उसने मेंशन किया हुआ है कि तकरीबन 22 मिलियन अनवांटेड प्रेगनेंसीज हुई और उनमें से 47 के की जाके आगे जाके अबॉर्शन कराने की वजह से डेथ भी हो गई, ठीक है। तो ये एक चीज़ जो है वो कंसिक्वेंस है, फेस करना पड़ सकता है अगर टाइमली contraception अप्लाई नहीं किया गया। अगर एक मैरिड कपल है तो ज़रूरी नहीं है कि उनको भी बच्चे चाहिए हों, ठीक है, उन्हें इंटरकोर्स तो करना है लेकिन उन्हें बच्चे तो नहीं चाहिए, और अगर अनवांटेड प्रेगनेंसी है तो बहुत सारे उससे नुकसान हो सकते हैं। सो इन सारे नुकसानात से बचने के लिए उनको contraception जो हैं वो दी जाती हैं। Contraception का मेन काम है प्रेगनेंसी रोकना। किस तरह से प्रेगनेंसी रोकेंगी, कौन सी contraception कब देनी है, क्या क्या टाइप्स हैं, वो सारी हम लोगों ने बेसिकली पढ़नी है, ठीक है। अब अगर मैं आपकी बुक के सीक्वेंस से चलूँ तो वो ये कहता है कि ये जो contraception हैं इनके अगर हम देखेंगे रिप्रोडक्टिव ट्रैक में क्या क्या टारगेट्स हैं, तो मेल एंड फीमेल की बॉडी में इसके बहुत सारे टारगेट्स हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर ज़्यादातर देखेंगे तो फीमेल की बॉडी में ही होते हैं, मैं आगे चल के आप लोगों को बताऊंगी बेटे। तो फीमेल की बॉडी में बहुत सारे कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स ऐसे हैं जो कि ओवरी के ऊपर एक्ट कर रहे होते हैं और जो ओव्यूलेशन होती है यानी एग बाहर आना है वो नहीं आने देती। बहुत सारे कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स जो हैं फिलोपियन ट्यूब की जो मोर्टेलिटी है उसको कम कर देते हैं और यहाँ से फिर जो एग है वो प्रॉपर अपनी जगह पे नहीं पहुंच सकता जहां फर्टिलाइजेशन वगैरह होनी है, तो प्रेगनेंसी नहीं होगी। बहुत दफ़ा कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड यूट्रस के ऊपर एक्ट करते हैं क्योंकि यूट्रस में इम्प्लांटेशन होती है, तो यहाँ पे कंडीशन को अनफेवरेबल कर देते हैं ताकि इम्प्लांटेशन ना हो सके। और सेम एज बहुत सारी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो हैं वो सर्विक्स के म्यूकोजा को काफ़ी थिकन कर देते हैं ताकि स्पर्म इंटर ना हो सके। तो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स की अगर टारगेट्स की बात करें तो मल्टीपल टारगेट्स हो सकते हैं।
लेकिन बेटे ये बात याद रखनी है कि कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड, हाँ मैं आपको ये बुक की लाइन से पढ़ा रही हूँ पहले दो पेजेस, कि कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो है वो हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव नहीं हो सकता, ठीक है। हर मेथड के साथ रिस्क होता है कि प्रेगनेंसी हो सकती है, हाँ, लेकिन अगर आप उसको बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करें और कंप्लायंस अच्छी हो और डेली यूज़ किया जाए और अ, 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 मतलब स्किल्ड वे में यूज़ किया जाए तो फिर जो चांस है वो काफ़ी कम हो जाता है। अब ये जो किसी भी मेथड की इफेक्टिवनेस होती है ये बहुत सारी चीज़ों के ऊपर वो कहता है डिपेंड कर रही होती है। फॉर एग्जांपल इफेक्टिवनेस जो है वो डिपेंड करती है कि जो मेथड आप ले रहे हैं उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है और आपने उसको करेक्टली यूज़ किया है या नहीं यूज़ किया, करेक्ट यूज़ उसका हो रहा है या नहीं हो रहा, कंप्लायंस कितनी है, यानी पेशेंट उससे कितना सेटिस्फाई है। कभी कभी ना हम पिल्स दे देते हैं तो वुमेन्स कहती नहीं डॉक्टर साहब मैं दिल खराब हो रहा था, रोज़ गोली नहीं खा सकती, तो बीच में दो गोलियां छोड़ दी, ठीक है। तो पेशेंट की कंप्लायंस कितनी है, कंप्लायंस अगेन डिपेंड करती है कि कितना उसने उस मेथड को एक्सेप्ट किया, एक्सेप्टेबिलिटी कितनी है और टॉलरेबिलिटी कितनी है। बहुत सारी वुमेन्स का पिल्स खाने के बाद वेट गेन स्टार्ट हो जाता है, वो नहीं बर्दाश्त कर पाती तो वो उसको छोड़ देती हैं और बाद में फिर प्रेगनेंसी के साथ आके कंप्लेन करती हैं कि आपने जो मुझे दवाई दी थी तो उससे तो हमल नहीं रुका, हमल तो हो गया। तो वो इस वजह से कि वो खुद उसको प्रॉपरली यूज़ नहीं कर रही होती हैं। तो I hope कि मैं कोई बोरिंग बातें आप लोगों के साथ नहीं कर रही हूँ। हम सिर्फ इतना पढ़ रहे हैं कि जो कॉन्ट्रासेप्शंस हैं उनका मेन गोल होता है प्रेगनेंसी रोकना। दूसरी बात मैंने की कि अगर प्रेगनेंसी अनवांटेड हो जाएगी तो क्या कंसिक्वेंसेज हो सकते हैं। तीसरी बात हमने की कि contraception के मेन टारगेट मेल और फीमेल की बॉडी में दोनों जगह पे होते हैं। फीमेल की बॉडी में ओवरीज को भी इफेक्ट करती हैं, ट्यूब्स को भी, यूट्रस को भी, सर्विक्स को भी। कोई भी मेथड हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव नहीं है, इफेक्टिवनेस डिपेंड करती है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पे, करेक्ट यूज पे और उसकी कंप्लायंस के ऊपर भी, ठीक है। अनवांटेड प्रेगनेंसी हो सकती है कि अगर आपने जो कॉन्डम्स हैं या बैरियर मेथड्स हैं वो बहुत लो क्वालिटी के यूज़ किए हैं, समटाइम रप्चर हो जाते हैं, या अगर आप पिल्स ले रहे हो वो मिस कर दी हैं, या कोई भी मेथड आपने करेक्टली यूज़ नहीं किया तो अनवांटेड प्रेगनेंसी का रिस्क हमेशा मौजूद रहता है। टिल now बेटे अगर हम देखेंगे मोस्ट इफेक्टिव जो है या सबसे अच्छी जो long acting reversible contraception cause करती हैं उसमें हमारे पास ना एक मेथड होता है इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस, आगे बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगी, वो अच्छा काम करती हैं। या अगर प्रोजेस्टेरोन ओनली पिल्स की बात करें या प्रोजेस्टेरोन ओनली इंजेक्टेबल्स या इम्प्लांट्स की बात करूं तो ये जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करती हैं और प्रेगनेंसी के रिस्क को काफ़ी कम कर देती हैं। लेकिन इनको लेके ना लोगों के अंदर बहुत सारे मिथ्स मौजूद हैं और इसलिए हमें लोगों को एजुकेट करके ज़रूरत है उनको ये बताने की कि ये मेथड यूज़ करने से कोई नुकसान नहीं होगा, आपकी फर्टिलिटी वापस आ जाएगी और प्रेगनेंसी का जो चांस है वो भी कम से कम है अगर आप इसको प्रॉपरली यूज़ करेंगी तो। अब बेटे मेन चीज़ आ जाती है, सॉरी अब मेन चीज़ आ जाती है और ये चीज़ आपने बड़े अच्छे तरीके से समझनी है कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। यानी अगर मैं बाहर से contraceptions दे रही हूँ तो वो contraceptions किस तरह से काम कर रही हैं, कैसे वो प्रेगनेंसी को इनहिबिट कर रही हैं। तो सबसे पहला जो सबसे मेन मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है वो ये होता है कि ये बहुत सारी contraceptions क्या करती हैं, प्रिवेंट करती हैं ओव्यूलेशन को। What is ovulation?
ओव्यूलेशन का मतलब होता है बेटे जब आपकी ओवरी से ना एग रिलीज होता है, ठीक है। ये फॉर एग्जांपल ओवरी है, यहाँ पे बहुत सारे जो हैं वो प्राइमरी ऊसाइट्स पड़े हुए हैं, हर मंथ यहाँ से मेच्योर होना शुरू हो जाते हैं और एक फुल्ली मेच्योर होता है और फोर्टीन्थ डे पे एलएच की वजह से एलएच ज़्यादा एक्ट करता है, मैं बहुत डिटेल में नहीं जा रही, तो यहाँ से एग रिलीज होता है फेलोपियन ट्यूब में, ठीक है, और यही एग फर्टिलाइज होता है। तो बहुत सारी, और आगे आपको बताया कि क्या है, यहाँ पे यूट्रस है और नीचे सर्विक्स है और सर्विक्स में से मेल स्पर्म जो है वो इंटर होता है। तो बहुत सारी contraception क्या करती हैं, ओव्यूलेशन को इनहिबिट कर देती हैं। अब वो जो ओव्यूलेशन को इनहिबिट करती हैं उनमें कौन है? नंबर वन उनमें बेटे कंबाइंड हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव्स हैं, हम आगे जाके पढ़ेंगे ये ऐसे काम करती हैं। कंबाइंड हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव जिसमें एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन दोनों होता है, और आपको थोड़ी बहुत यहाँ से भी समझ आ सकती है कि इनमें ना एस्ट्रोजन कम होता है और प्रोजेस्टेरोन बहुत ज़्यादा होता है। तो एस्ट्रोजन कम होगा तो वो भी नेगेटिव फीडबैक देगा और प्रोजेस्टेरोन ज़्यादा होगा तो वो भी नेगेटिव फीडबैक के थ्रू एफएसएच और एलएच को इनहिबिटेड रखेगा। एफएसएच और एलएच नहीं है, ओव्यूलेशन नहीं है, एग नहीं है, फर्टिलाइजेशन नहीं और हेंस प्रेगनेंसी नहीं है। कंबाइंड हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव बेटे बहुत तरह की फॉर्म में होती हैं, यानी ये पिल्स की फॉर्म में भी होती हैं, ये पैचेस की फॉर्म में भी होती हैं और ये रिंग्स की फॉर्म में भी होती हैं। आगे चल के डिटेल पढ़ेंगे, लेकिन इनका काम क्या होता है, ओव्यूलेशन को इनहिबिट करके प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करना, ठीक है। उसके अलावा अगर हम लोग देखें जो प्रोजेस्टेरॉन ओनली इम्प्लांट्स होते हैं या प्रोजेस्टेरॉन ओनली इंजेक्टेबल्स होते हैं, या मैं इसी तरह प्रोजेस्टेरॉन ओनली पिल्स की बात करूंगी तो वो भी ओव्यूलेशन को इनहिबिट करती हैं, इनका ये काम होता है, ठीक है। Number two mechanism of action क्या हो सकता है? Number two mechanism of action ये हो सकता है कि आप ये जो मेल गैमेट जो है फीमेल की बॉडी में आना है, हम इस मेल गैमेट को जो है फीमेल की बॉडी में आने ही ना दें, ठीक है। वो कहता है कि मेल और फीमेल गैमेट को ना आपस में मिलने ही ना दिया जाए, ठीक है। सो हम क्या कर दें, प्रिवेंट कर दें गैमेट्स की फर्टिलाइजेशन, यानी आपस में मिल ना सके और फर्टिलाइजेशन ना हो सके। और ये किस तरह से हो सकता है? यस वेरी गुड, दो तरीके हैं। हम मेल की वेजेक्टमी कर दें। मेल की वेजेक्टमी से क्या मुराद होता है कि उसका जो वैस डेफरेंस होता है उसको स्टिच कर दिया जाता है, जैसे जो मेल गैमेट्स होते हैं यानी स्पर्म्स होते हैं वो रिलीज ही नहीं होते हैं। और इसी तरह हम फीमेल्स के अंदर भी सॉरी फीमेल्स के अंदर भी फीमेल स्टेरिलाइजेशन भी कर दें, और फीमेल स्टेरिलाइजेशन में भी सेम यही चीज़ की जाती है कि इसकी जो फिलोपियन ट्यूब्स होती हैं उनको स्टिच कर दिया जाता है ताकि यहाँ से एग ना आए और ना स्पर्म जाए तो ना ही इनकी फर्टिलाइजेशन हो। तो एक तरीका ये भी होता है और ये सर्जिकल मेथड में आता है, लेकिन इतना ज़्यादा अब इसको जो है वो यूज़ नहीं किया जाता, लेकिन ये मोस्ट इफेक्टिव मेथड होता है। मेल वेजेक्टमी अगर की जाए तो फिर जो है वो प्रेगनेंसी का रिस्क कम से कम हो जाता है, ठीक है बेटे। उसके बाद तीसरा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन अगर मैं contraception के लिए।